नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से nutrition 99 में। दोस्तों, गर्मियों में अक्सर तापमान बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, जिससे कि Heat Stroke यानी कि लू लगने की समस्या भी हो जाती है। तो हमारे देश में भी 2022 की गर्मियां स्टार्ट हो गई हैं और कहा जा रहा है कि पहले से ज़्यादा गर्मी पड़ने वाली है। तो ऐसे में अगर लू लग जाए तो लू लगने के क्या कारण हैं, उनसे बचा कैसे जाए, और अगर लू लग जाए तो उससे बाद क्या सल्यूशन किया जाए, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो दोस्तों, जब हम गर्म हवाएं चलती हैं तो वह शरीर के तापमान को बढ़ा देती हैं। कुछ लोगों को तो ये पता भी नहीं चलता कि उन्हें लू लगी है या नहीं। तो चलिए लू लगने के पहले लक्षण देख लेते हैं। दोस्तों, जब लू लगती है तो अचानक आपको उल्टी जैसे लगने लगता है, तेज़ बुखार होने लगता है, शरीर में गर्मी बढ़ने लगती है। शरीर में गर्मी बढ़ने के बावजूद शरीर से पसीना नहीं आता। इसका कारण यह है कि शरीर में आपके इलेक्ट्रोलाइट हैं, उनका स्तर बहुत इम्बैलेंस हो जाता है और पानी की कमी भी हो जाती है। इसीलिए कहा जाता है कि गर्मियों में कम से कम 3 से 4 लीटर पानी ज़रूर पीना चाहिए। उल्टी जैसा मन होने लगता है और उल्टी के कारण सोडियम और पोटेशियम का संतुलन भी बिगड़ जाता है। तो ये कारण होता है लू लगने का। तो अगर आपको लू लग जाए तो क्या करना चाहिए, इसके बारे में बात करते हैं। दोस्तों, जिस मरीज़ को लू लग गई है उसे ठंडी जगह पर लेटा देना चाहिए, शरीर को ठंडा रखने की कोशिश करनी चाहिए, ठंडी पट्टियां लगानी चाहिए और इसके अलावा कूलर या फिर एसी चालू कर देना चाहिए। अब हम बात करते हैं कि लू से बचने के लिए आपको क्या-क्या करना चाहिए। दोस्तों, लू से बचने के लिए गर्मियों में ज़्यादा मोटे या फिर गहरे रंग के कपड़े नहीं पहनने चाहिए। हल्के कपड़े पहने, कॉटन के कपड़े पहने और सूती कपड़े पहने। गर्मियों में कभी भी घर से निकले तो खाली पेट नहीं निकलना चाहिए। समय-समय पर पानी पीते रहना चाहिए। ज़्यादा देर धूप में भी नहीं निकलना चाहिए। अगर आपका काम बाहर धूप में है तो आपको कैप या फिर छाता लेकर ही निकलना चाहिए। दोस्तों, अब हम कुछ घरेलू उपायों के बारे में बात करते हैं जो कि आपको लू से बचने में फ़ायदा देंगे। तो आप घर पर ही आम का पन्ना बनाकर पी सकते हैं। यह लू से बचने का बहुत ही कारगर उपाय माना जाता है। इसके अलावा प्याज खाना, जो कि सफ़ेद प्याज होता है, उसे खाना भी फ़ायदेमंद रहता है, जो कि आपको लू से बचाता है। अगर आप धनिए या फिर पुदीने का पानी पीते हैं या फिर पुदीने की चटनी खाते हैं, यह भी लू से बचने में काफ़ी कारगर रहता है। इसके अलावा सब्जियों का सूप पीना चाहिए या फिर खीरा इत्यादि सलाद में ज़रूर खाना चाहिए। अगर आप कुछ और उपाय देखना चाहते हैं तो उसके लिए बेल का शरबत भी आप पी सकते हैं। जो बेल हम शिव जी को चढ़ाते हैं उसी का शरबत भी आप पी सकते हैं। सेब का सिरका पी सकते हैं, जो कि पोटेशियम की मात्रा सही रखता है। तो दोस्तों, ये कुछ मुख्य उपाय थे जो कि आपको लू लगने से बचने में फ़ायदा देंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। मिलते हैं नई वीडियो में। Thank you, thank you so much.